श्रताब सभी का आप की अपनेी चैनल में ऐगंज़ाद वाहट अबार है बहुत बहुत श्युक्रीया स्पॉर्ट और दुलावत देने के लिए बहुत बहुत शुक्रीय आप आपने अपने बारे में आपनी राशी के बारे में इस तरह का प्रिडिक्शन भी नहीं सुना होगा और यह जानकारी भी आपने कभी भी नहीं देचे जानकारी आप पूरा समझें और बहुत अच्छे से समझें अगर आप इसे समझ गए तो आप डेफिनेटने अपने राज योग को अपने राज योग को अपनी कुणली में आप स्वयम ही सवता ही कुछ कर्मों के द्वारा बना सकते हैं तो विडियो बहुत महत्मून है अपके लिए अप इस चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया और नहीं जुड़े हैं तो चोटा सब्सक्रा होगा आपके लिए भी मेरे लिए सबसे पहली बात है कि राज योग के लिए हर एक व्यक्ति का एक पहला प्रशन होता है कोई भी कुंडली देखेगा चाहे उसके पस अपनी जनमतारीक हो या नहीं भी हो और उसके मन में एक प्रशन हमेशा होता है कि चाह मेरी कुंडली मे राज योग है या नहीं है दूसरा प्रशन होता है कि एगर है तो वो कौन सी उम्पर में सफल होगा तीसरी बात है कि एगर है और फली फूट या तो वो निकल गया है या भी आने वाला है या उसको किस तरह सो उसका फाइदा ले सकती यह तीन मेजर प्रशन होते हैं एक सा जो जो बाएंगा इस तरह का प्रश्ण पुटाएं दोस्तों को माल लेजों अपको में अच्छी बाते लगे बांट कुन्रों था इससे पहल कि दया रजयों हो या नहीं हो अगर आप मंत्र जब कंटीन्यू करते हैं मंत्र जब के लिए थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगता है लेकिन मंत्र जब अगर आप कंटीन्यू करते हैं तो आपको राजयोग तुल्य फल जीवन में मिलेगा अब इस बात को पूरा समझना अब यहां से पार्गेट के सुरूप मत करिए कि 108 कर लिए बहुत कर लिए उसको अनिमिटेट अपने खाते उठते बैठते सोते वाग जीवन में जब भी एवरी टाइम जब भी आपको वक्त लगे उस मंत्र को हमें कंटीन्यू जबने की एक आदर डालेना है वो राजयोगी आपको बन क्योंुक्य के ऑलेना है